आज की क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी उन सभी यूनिवर्सिटी के लिए जिसमें जो है ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर होगा BA 4th semester में। आज की क्लास के माध्यम से जो हमारी क्लास रहेगी history के पेपर पर रहेगी, वो भी ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर की। ये जितने भी मैं क्वेश्चन लेके आया हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण है, सभी रिपीटेड क्वेश्चन है जिसकी इस बार सबसे ज़्यादा पूछे जाने की संभावना है सभी यूनिवर्सिटी में। इसलिए जिस भी यूनिवर्सिटी में जो है ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा और एम आर बेस पर पेपर होगा, तो इन सभी यूनिवर्सिटी के लिए पूरा का पूरा मॉडल क्वेश्चन पेपर इंपॉर्टेंट साबित होगा। इसलिए सभी विद्यार्थी देख ले। आपको BA 4th semester है, बीए सेकेंड ईयर तो है, लेकिन फोर्थ सेमेस्टर आपका history यानी इतिहास का पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर है mcq बेस का पेपर में। history में आपको पढ़ना क्या है, यहाँ से आपको पहले पेपर का नेम देख लेना है। ये जो history का पेपर है ये है आपका history of modern world. आपको जो है 1453 एडी से लेकर 1950 एडी तक इसमें आपको पढ़ना है। इसी के जो है हम सबसे ज़्यादा रिपीटेड क्वेश्चनों पर आज हम की जो हमारी क्लास रहेगी, बेस रहेगी, बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी सभी यूनिवर्सिटी के लिए। जैसा कि राजा महेंद्र प्रताप सिंह यूनिवर्सिटी में भी जो है ऑब्जेक्टिव टाइप ही पेपर होता है, और भी यूनिवर्सिटी है जैसा कि देखा जाए डीडीओ आपकी हो गई और डीबीआरए यूनिवर्सिटी हो गई और, और भी यूनिवर्सिटी है जैसे कि एमजीक्यूएपी। ये सभी यूनिवर्सिटी जो है ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर कराती है, जो है mcq क्वेश्चन कराती है। इसलिए सभी यूनिवर्सिटी के लिए पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा, इसलिए सभी विद्यार्थी देखेंगे। वीडियो में आगे बढ़ो उससे पहले सभी से निवेदन है, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पर बी ए बी सी की ऑल इस सेमेस्टर की एग्जाम की तैयारी कराता हूँ, जिसकी वजह से अपने एग्जाम में आप अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। देखिए ये जो मैं पेपर सॉल्व कराने जा रहा हूँ आपका history का है, history of modern world का है। मैंने आपके हिंदी का पेपर mcq वाला और पॉलिटिकल साइंस, एजुकेशन, सोशोलॉजी सभी के पेपर जो है मैंने ऑलरेडी जो है mcq क्लासें जो है mcq की ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर जो है मैंने बहुत सारे सॉल्व करा दिया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर का भी वीडियो मैंने जो है प्रोवाइड कर रखा है mcq का। आपको सभी वीडियो को प्लेलिस्ट में मिलेंगे। आप मैंने जो है playlist BA 4th semester MCQ की प्लेलिस्ट मैंने अलग क्रिएट की हुई है। आपको mcq की प्लेलिस्ट में आपको चले जाना है BA 4th semester MCQ की प्लेलिस्ट में, उसमें आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे। अपना जो भी आप सब्जेक्ट ले रखे हो आप उसकी मदद से जो है आप इन सभी जो है पेपरों को अध्ययन करके अपने एग्जाम की तैयारी को मजबूत करके अपने एग्जाम में अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। चलिएगा आज की क्लास में हम बहुत ही तीव्र गति से आज की क्लास के माध्यम से हम प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। ठीक है, पेपर आपका जो रहेगा ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, पूरा पेपर जो रहेगा। कुछ यूनिवर्सिटी में जो है आपके 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कुछ यूनिवर्सिटी में 75 ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि राजा महेंद्र प्रताप सिंह में तो 75 ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डीबीआरए में 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सीएसजेयू में भी 100 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसलिए 100 क्वेश्चन पूछे तो जाते हैं, लेकिन आपको क्वेश्चन जो करना रहता है केवल 75 ही प्रश्नों को आपको उत्तर देना मान्य रहता है। 75 ही क्वेश्चन आपके जो है पूरे बुकलेट में आपके मान्य रहते हैं शुरुआती। इसलिए सारे के जितने मैं 75 में क्वेश्चन लेके आया हुआ हूँ परीक्षा के दृष्टि से सभी यूनिवर्सिटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए सभी विद्यार्थी देखेंगे और वीडियो को 200 पर भी शेयर करेंगे जिससे वो भी देख ले पेपर में कैसे प्रश्न आते हैं जो ज्यादा बार रिपीट होते हैं। सारे प्रश्न जो है रिपीटेड क्वेश्चन है और इसकी इस बार सबसे ज्यादा पूछे जाने की संभावना है, इसलिए इन सभी प्रश्नों को जरूर रट लेना है परीक्षा से पहले पहले। देखिए आपका पूरा पेपर 75 नंबर आपका रहेगा, एमआर सीट पर आपको इसका जो उत्तर देना रहेगा। कुछ यूनिवर्सिटी में जो है इसके 85 प्रश्नों से अधिक हल करने की स्थिति में जो है प्रथम पचास उत्तरों को ही मान्य माना जाएगा। वैसे तो राजा महेंद्र प्रताप सिंह यूनिवर्सिटी की हम बात कर ले तो उसमें जो है पचहत्तर नंबर आपका पूरा पूरा प्रश्न पत्र आएगा, उसमें से केवल पचास ही क्वेश्चन मान्य रहेंगे और कुछ यूनिवर्सिटी में सौ क्वेश्चन आते हैं जिसमें से पचहत्तर क्वेश्चन मान्य रहते हैं। इसलिए जितने भी क्वेश्चन आपको बुकलेट में यहाँ से कहे कहने को उतने ही क्वेश्चन आपको कर लेना है, चाहे आप छोड़ छोड़ कर क्यों ना गोला भरे। जितने क्वेश्चन आपको बुकलेट में कह रहा कि भैया इतने क्वेश्चन करना है आपको, उतने ही क्वेश्चन करें, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो आगे के मान्य होंगे क्वेश्चन, पीछे के आपके छोड़ दिए जाएंगे, उससे कोई भी मतलब नहीं निकलेगा। इसलिए जितने भी क्वेश्चन कहे उतने ही क्वेश्चनों को एमआर पर भरने का प्रयास करें और जो है बाल पॉइंट का ही पेन का प्रयोग करें। यदि इसके हम प्रश्नों की बात करें तो पहला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण दिया हुआ है, देख लीजिए। पहला क्वेश्चन आपका दिया कि राष्ट्रीय जो है संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे? तो भैया संयुक्त राष्ट्र के प्रथम महासचिव कौन थे, सभी विद्यार्थी बताने का प्रयास करेंगे इस क्लास के माध्यम से। आज की क्लास हमारी बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही महासंग्राम क्लास है, तो सभी विद्यार्थी बताने का प्रयास करेंगे कि राष्ट्रीय जो है संयुक्त राष्ट्र संघ के जो है प्रथम महासचिव कौन थे। तो भैया प्रथम महासचिव कौन थे? वो थे त्रिगले ली थे। पहला ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि हिरोशिमा पर जो है परमाणु बम कब गिराए गए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से, पिछले साल सभी यूनिवर्सिटी में कॉमन प्रश्न रहा है। तो ये हिरोशिमा पर जो है परमाणु बम कब भैया गिराया गया, यदि इस क्वेश्चन की बात कर ले तो सभी विद्यार्थी इस भी क्वेश्चन का बताने का प्रयास करेंगे कमेंट के माध्यम से। तो हिरोशिमा पर जो है बम कब गिराए गए, जो है पच्चीस मई उन्नीस सौ जो है पैंतालीस को, या फिर छः अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस, या फिर नौ अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस, या फिर जो है चौदह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस। तो भैया हिरोशिमा पर बम कब गिराए गए, छः अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को गिराए गए थे। इसका बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा, ठीक है, छः अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ तीन नंबर कि पर्ल हार्बर पर किस देश ने आक्रमण किया। तो भैया पर्ल हार्बर पर किस देश ने आक्रमण किया था, जर्मनी ने किया था, या फिर जापान ने, या फिर रूस ने, या फिर इटली ने, किसने किया था भैया बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी वीडियो के माध्यम से। तो किसने किया था पर्ल हार्बर पर किस देश ने आक्रमण किया था, तो किसने किया था, जापान ने किया था। दूसरा ऑप्शन एकदम इसमें का सही रहेगा। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ चार नंबर कि द्वितीय विश्व युद्ध जो है शुरू हुआ था, किस वर्ष शुरू हुआ था विश्व जो है द्वितीय विश्व युद्ध। तो भैया द्वितीय विश्व युद्ध की हम बात करें तो ये कब शुरू हुआ था, सभी विद्यार्थी बताने का प्रयास करेंगे इसका भी आंसर। तो द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था, उन्नीस सौ चालीस में, या फिर उन्नीस सौ उनतालीस में, या फिर उन्नीस सौ इकतालीस में, फिर उन्नीस सौ बयालीस में। तो द्वितीय विश्व युद्ध जो शुरू हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में। इसका बी ऑप्शन एकदम राइट है। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ पांच नंबर कि द्वितीय विश्व युद्ध में जो है धुरी शक्तियां कौन थी। तो द्वितीय विश्व युद्ध में भैया धुरी शक्तियां कौन थी, यदि इस क्वेश्चन की बात कर ले तो भैया जर्मनी, इटली और जापान थी। कौन थी, जर्मनी, इटली और जापान थी। बी ऑप्शन इसमें का भी एकदम राइट रहेगा। सभी प्रश्नों को रट डालिए, अभी से रट्टा मार लीजिए। यदि इतने ही क्वेश्चन तैयार कर लेते तो आपका पेपर बहुत ही अच्छा जाएगा, आप अपने एग्जाम में अच्छे नंबरों से जो है पास हो सकते हो इस history के पेपर में। मैंने अन्य सब्जेक्ट का भी मैंने पेपर सॉल्व करा रखे हैं रिपीटेड क्वेश्चनों का, जाकर प्ले लिस्ट में जरूर देखिएगा।
और आपको फोर्थ सेमेस्टर में फिजिकल एजुकेशन एंड योगा का भी आपको पेपर देना रहता है अनिवार्य प्रश्न के तहत, उसकी भी मैंने प्ले लिस्ट अलग क्रिएट कर रखी है। बहुत सारे पेपर भी मैंने सॉल्व करा रखे हैं प्रीवियस ईयर के, हो सकता है मैंने आपके यूनिवर्सिटी का भी सॉल्व करा रखा हो, इसलिए उसमें भी जाकर देख लीजिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण सारे के सारे हमारे जितने भी वीडियो रहते हैं। अगला क्वेश्चन आपका छः नंबर दिया हुआ है कि नाजीवादी नेता था, तो नाजीवादी नेता कौन था? मुसोलिनी था या फिर हिटलर था या फिर स्टालिन या फिर रूजवेल्ट था? तो भैया नाजीवादी नेता कौन था? इस क्वेश्चन की हम बात करें तो नाजीवादी जो आपका नेता था वो था एडोल्फ हिटलर था। कौन था? एडोल्फ हिटलर था। इसका बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन सात नंबर है कि इटली का फांसीवादी तानाशाह था, तो इटली का जो फांसीवादी तानाशाह था कौन था? सभी विद्यार्थी बताने का प्रयास करेंगे वीडियो के माध्यम से। तो इटली का फांसीवादी तानाशाह कौन था? मुसोलिनी था या फिर स्टालिन या फिर रूजवेल्ट या फिर हिटलर? तो इटली का फांसीवादी कौन था भैया तानाशाह? वो था मुसोलिनी था। इसका पहला ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका आठ नंबर है कि संयुक्त जो है भारत संयुक्त राष्ट्र संघ में कब शामिल हुआ? यानी इंडिया यानी अपना देश जो है, when did India join the United Nation, यानी भारत संयुक्त राष्ट्र संघ में कब शामिल हुआ, बताने का प्रयास करेंगे। परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है ये प्रश्न है, ठीक है। तो भारत जो है संयुक्त राष्ट्र संघ में कब शामिल हुआ है, तो इस क्वेश्चन की हम बात कर ले तो ये शामिल हुआ था 30 अक्टूबर 1945 को। कब हुआ था? 30 अक्टूबर 1945 को हुआ था। बी ऑप्शन इसमें कब एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन नौ नंबर दिया हुआ है कि संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में जो है भाषण देने वाले भारतीय व्यक्ति कौन थे? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही इजी प्रश्न है, सभी विद्यार्थी इस क्वेश्चन का बताने का प्रयास करेंगे, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम भारतीय व्यक्ति कौन थे? स्वामी विवेकानंद जी थे या फिर जवाहरलाल नेहरू या फिर अटल बिहारी वाजपेयी जी थे या फिर नरेंद्र मोदी जी थे? तो भैया कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी थे। इसका तीसरा ऑप्शन एकदम सही रहेगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से ये भी। नौ नंबर क्वेश्चन का जो राइट विकल्प रहेगा अटल बिहारी वाजपेयी जी रहेगा। अगला क्वेश्चन दस नंबर दिया हुआ है कि पुनर्जागरण का शाब्दिक अर्थ होता है। पुनर्जागरण का मतलब होता है पुनः जागरण, यानी पुनः जागना, यानी पुनरुत्थान और पुनर्जन्म। इसलिए पहला ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा, रीबर्थ। पहला ऑप्शन एकदम इसमें का सही है। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ ग्यारह नंबर, जो कि दिया हुआ the price of folly, the praise of folly पुस्तक जो है ये किसने लिखा था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है भी आपका। ये पुस्तक किसने लिखा भैया बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी। तो इस पुस्तक को किसने लिखा है? इरासमस ने लिखा है, इरासमस ने लिखा है। पहला ऑप्शन इसमें का एकदम राइट रहेगा, इसका लगाइएगा पहला ऑप्शन एकदम राइट है इसमें का। अगला क्वेश्चन दिया हुआ बारह नंबर कि मार्टिन लूथर जो है किस देश से संबंधित था? तो मार्टिन लूथर भैया कहाँ का था, किस देश का था? तो ये जो था जर्मनी का था। कहाँ का था? जर्मनी का था। इसका लगाइएगा सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ तेरह नंबर कि जयसुइट संघ की स्थापना किसने की? तो जयसुइट संघ जो था, इस सोसाइटी था, इसकी स्थापना किसने की थी? तो इस क्वेश्चन की हम बात करें तेरह नंबर की, तो इसकी जो स्थापना की थी इग्नेशियन जो है लोयोला ने की थी। इसका लगाइएगा सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है चौदह नंबर कि स्विट्जरलैंड में धर्म सुधार आंदोलन जो है किसने प्रारंभ किया था? तो स्विट्जरलैंड में जो है धर्म सुधार यानी धर्म सुधार आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? इस क्वेश्चन का भी बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी क्लास के माध्यम से आज की। तो किसने भैया शुरू किया था? चौदह नंबर की हम बात कर ले तो इसका इसको शुरू किया था हल्ड्रिच जिंगली ने शुरू किया था। पहला ऑप्शन लगाइएगा एकदम सही रहेगा जिंगली, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है जो कि पंद्रह नंबर कि यूरोप में यानी यूरोप में धर्म सुधार आंदोलन का जो है वास्तविक प्रेरणा कौन था? तो भैया कौन था इसका यूरोप में धर्म सुधार आंदोलन का? तो पंद्रह नंबर की हम बात करें तो इसका जो धर्म सुधार का जो वास्तविक प्रेरणा था, ठीक है, इस वो कौन था? वो था, वो कौन था भैया? वो था मार्टिन लूथर था। इसका लगाइएगा सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, मार्टिन लूथर। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है सोलह नंबर कि the last judgement, the last judgement यानी अंतिम निर्णय, ये जो पुस्तक है किसकी भैया है, किसकी यह रचना है? सभी विद्यार्थी बताने का प्रयास करेंगे क्लास के माध्यम से ये भी क्वेश्चन का भी आंसर, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। तो the last judgement किसकी पुस्तक है? सोलह नंबर की हम बात करें तो ये जो है माइकल एंजो एंजोले की है, ठीक है, माइकल एंजेलो की है ये रचना, इसका लगाइएगा बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर है कि छापे खाने का आविष्कार किसके किसने किया? तो छापे खाने का आविष्कार जो है किसने किया है? सत्रह नंबर की हम बात करें तो जॉर्ज जो है गुटेनबर्ग ने किया था। किसने किया था? जॉर्ज गुटेनबर्ग ने। सी ऑप्शन लगाइएगा एकदम सही रहेगा इसमें का भी। अगला क्वेश्चन आपका अठारह नंबर है जो कि दिया हुआ कि प्रसिद्ध चित्र मोनालिसा किस यानी मोनालिसा किस कलाकार की रचना है? तो प्रसिद्ध चित्र मोनालिसा जो है किस कलाकार की भैया रचना है, बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी। अठारह नंबर क्वेश्चन का भी आंसर। तो भैया किसकी रच, ये कलाकार की रचना है? तो ये है लियोनार्डो दा विंची की है। सी ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका उन्नीस नंबर है जो कि है कि निम्नलिखित में से जो है किसे जो है मानववाद का पिता कहा जाता है? तो भैया किसे मानववाद का पिता कहा जाता है, बताने का प्रयास करेंगे क्लास के माध्यम से। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये है। कौन है भैया मानववाद का पिता किसे कहा जाता है? उन्नीस नंबर क्वेश्चन की बात करें तो पैटार्क को कहा जाता है। पहला ऑप्शन लगाइएगा एकदम सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ बीस नंबर की इंग्लैंड में जो है गौरवपूर्ण क्रांति कब हुई? तो इंग्लैंड में जो है गौरवपूर्ण जो है क्रांति कब हुई थी? तो भैया ये हुई थी सोलह सौ अट्ठासी में। कब हुई थी? सोलह सौ अट्ठासी में। सी ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है जो कि इक्कीस नंबर कि इंग्लैंड में जो है जो है क्रांति के समय शासक कौन था? इंग्लैंड में क्रांति के समय जो है शासक कौन था? इस क्वेश्चन की हम बात करें इक्कीस नंबर की तो भैया इसका जो शासक था जेम्स द्वितीय था। कौन था? जेम्स द्वितीय था। इसका लगाइएगा बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा, जेम्स द्वितीय। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है जो कि बाईस नंबर कि lectures on the industrial revolution in England नामक पुस्तक जो है या किसने लिखा है भैया? बाईस नंबर की हम बात करें तो ये जो लिखा है अर्नोल्ड टाइनमी ने लिखा है। इसका लगाइएगा बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। जितने मैं क्वेश्चन दिखा रहा हूँ पचहत्तर में पुनः आपको बताने दे रहा हूँ, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। कुछ भी यदि नहीं तैयार करते, आपने कुछ भी सिलेबस वगैरह नहीं लिया है, इस पेपर के ही कितने इतने क्वेश्चनों को या तो रट के या फिर रट्टा मान ले जाते हो तो आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा जाएगा। ठीक है, ये आपका history का है जो है mcq क्वेश्चन करा रहा हूँ मैंने, हिंदी का, पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी, एजुकेशन, अन्य सब्जेक्ट का सभी मैंने ऑलरेडी करा दिए हैं। प्ले लिस्ट में सारे वीडियो मिलेंगे, आप जाकर जरूर वॉच कीजिएगा। अगला क्वेश्चन आपका तेईस नंबर है कि औद्योगिक क्रांति जो है सर्वप्रथम किस देश से प्रारंभ हुई? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही ईजी प्रश्न है। सभी विद्यार्थी बताने का प्रयास करेंगे कि औद्योगिक क्रांति भैया सर्वप्रथम किस देश से शुरुआत इसकी हुई, किससे हुई भैया? फ्रांस से, इंग्लैंड से, फिर जर्मनी या फिर बेल्जियम से, किससे भैया हुई है? तो इसकी शुरुआत हुई है इंग्लैंड से। लगाइएगा बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। फ्रांस की क्रांति इंग्लैंड से शुरू हुई है। ठीक है, औद्योगिक क्रांति, सॉरी फ्रांस की क्रांति नहीं, औद्योगिक क्रांति जो है इंग्लैंड से शुरू हुई है। बी ऑप्शन एकदम राइट है। अगला क्वेश्चन आपका चौबीस नंबर है कि फ्लाइंग शटल लूम नामक यंत्र जो है किसने बनाया था? या भैया किसने बनाया था? जॉन के ने बनाया था, जॉन के ने बनाया था। सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का। चौबीस नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन एकदम राइट है, जॉन के। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया हुआ है जो कि है आपका अलेक्जेंडर जो है ग्राहम बेल द्वारा जो है टेलीफोन का आविष्कार जो है कब किया गया था? तो भैया टेलीफोन का आविष्कार कब किया गया था? तो अठारह सौ छिहत्तर में किया गया था। कब किया गया था? अठारह सौ छिहत्तर में। पहला ऑप्शन लगाइएगा एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन फिर आपका छब्बीस नंबर दिया कि औद्योगिक क्रांति से सर्वाधिक जो है लाभ वंचित होने वाला जो है देश कौन सा है, यानी औद्योगिक क्रांति से किस देश को सबसे ज़्यादा फायदा हुआ? तो वैसे तो औद्योगिक क्रांति जो है इंग्लैंड में शुरू हुई तो जाहिर सी बात है वहाँ ही के देश, उसी देश को सबसे ज़्यादा फायदा हुआ होगा। तो मेरे हिसाब से इंग्लैंड ही इसका राइट विकल्प होना चाहिए, डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है सत्ताईस नंबर की, अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम के समय जो है इंग्लैंड का शासक कौन था? तो भैया इंग्लैंड का शासक कौन था? वो था जॉर्ज तृतीय था। कौन था? जॉर्ज जो है तीसरा था। इसका लगाइएगा सी ऑप्शन। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है जो कि है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है, चलेगा अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन भी आपका दिया कि स्वतंत्र अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन था? तो स्वतंत्र अमेरिका का प्रथम राष्ट्रपति कौन था? इस क्वेश्चन की हम बात करें तो भैया जॉर्ज कौन थे? जॉर्ज वाशिंगटन थे। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ उनतीस नंबर कि फ्रांस में जो है राष्ट्रीय सम्मेलन में राजतंत्र समाप्त की जो है घोषणा कब की? तो भैया इसकी घोषणा कब की थी राष्ट्रीय सम्मेलन राजतंत्र की? तो उनतीस नंबर की हम बात करें तो इसकी घोषणा हुई थी इक्कीस सितंबर उन्नीस जो है सत्रह सौ बानवे में। इक्कीस सितंबर सत्रह सौ बानवे में इसका लगाइएगा बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा, सत्रह सौ बानवे में इक्कीस सितंबर, इसका बी ऑप्शन एकदम राइट है। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट यानी सामाजिक समझौता नामक पुस्तक किसने लिखी है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सभी को पता भी होगा। सोशल कॉन्ट्रैक्शन यानी कॉन्ट्रैक्ट यानी सामाजिक समझौता नामक जो पुस्तक है, इसके लेखक कौन है, पुस्तक किसने लिखी है, बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी। किसने लिखा भैया इसको? रूसो ने फिर वोल्टेयर या फिर दिगरो या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये पुस्तक जो है रूसो की है। किसके है? रूसो की है। बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है, उनकी प्रचलित पुस्तक है। अगला क्वेश्चन इकतीस नंबर है कि मैं ही राज्य हूँ, यह कथन किसका है भैया? तो यह कथन किसका है? यह जो कथन है यह है लुई जो है चौदहवा का है, इसका लगाइएगा बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन दिया कि फ्रांस का जो है राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, रिपीटेड क्वेश्चन है। तो फ्रांस का जो है राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को मनाया जाता है, यानी चौदह जुलाई को हर साल मनाया जाता है। इसकी शुरुआत जो हुई थी चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को इसकी शुरुआत हुई थी। कब? चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी को इसकी शुरुआत हुई थी। इसका सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। तैंतीस नंबर पे क्वेश्चन है कि स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व जुड़ा रहता है, जुड़ा हुआ है या किस या किस क्रांति से जुड़ा हुआ है? तो ये जो जुड़ा हुआ है फ्रांसीसी क्रांति से जुड़ा हुआ है। इसका बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा, बी ऑप्शन इसमें का राइट विकल्प है। अगला क्वेश्चन चौंतीस नंबर है कि अमेरिका की खोज जो है चौदह सौ बानवे ईस्वी में जो है किसके द्वारा जो है की गई थी? तो अमेरिका की खोज भैया किसने की थी जो है चौदह सौ बानवे ईस्वी में? तो भैया इसकी खोज किसने की थी? कोलंबस ने खोज की थी, सभी को पता भी होगा किसने खोज की थी, कोलंबस ने। आपका जो है क्रिस्टोफर कोलंबस ने खोज की थी, सी ऑप्शन एकदम सही इसमें का। अगला क्वेश्चन पैंतीस नंबर है कि उत्तरी अमेरिका में इंग्लैंड का पहला उपनिवेश किसके शासनकाल में स्थापित हुआ था? तो भैया किसके शासनकाल में जो है स्थापित हुआ था? तो जेम्स प्रथम के शासनकाल में। पहला ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन आपका छत्तीस नंबर है कि बोस्टन टी पार्टी की घटना कब घटित हुई? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, रिपीटेड क्वेश्चन है। तो बोस्टन टी पार्टी की घटना बिल्कुल आपको अपने एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलेगा। तो बोस्टन टी पार्टी की घटना भैया कब घटित हुई थी? ये घटित हुई थी सोलह सितंबर सत्रह सौ तिहत्तर को। कब? सोलह सितंबर सत्रह सौ तिहत्तर को। पहला ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही रहेगा।
फिर अगला क्वेश्चन आपका सैंतीस नंबर है कि जून 1815 ईस्वी के जो है किस युद्ध ने जो है नेपोलियन की जो है हार हुई थी? किस युद्ध में जो है नेपोलियन की हार हुई थी? ये भी क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो सैंतीस नंबर की हम बात करें तो वाट वाटरलू में हुई थी, ये नेपोलियन का युद्ध हुई थी, इसमें हार हुई थी उनकी। पहला ऑप्शन सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर है कि फ्रांस में जो है सिविल कोड कब लागू किया गया? तो फ्रांस में भैया सिविल कोड कब लागू हुआ है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। तो कब ये लागू हुआ है? 1804 ईस्वी में हुआ है। कब हुआ है? 1804 ईस्वी में। पहला ऑप्शन इसमें कब एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन जो है उनतालीस नंबर है कि नेपोलियन ने जो है महाद्वीपीय व्यवस्था किसके विरुद्ध चालू की थी या फिर लागू की की, की थी? तो नेपोलियन ने जो है महाद्वीपीय जो है व्यवस्था किसके विरुद्ध जो है लागू की थी, किस देश के विरुद्ध जो लागू की थी? तो इस क्वेश्चन की हम बात करें तो इंग्लैंड के विरुद्ध लागू की थी। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा। क्रांतिपुत्र किसे कहा जाता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी आपका है कि क्रांतिपुत्र किसे कहा जाता है, नेपोलियन या फिर बिस्मार्क या फिर जो है मैटरनिक को। तो भैया क्रांतिपुत्र किसे कहते हैं? कहते हैं नेपोलियन को। इसका लगाइएगा पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का भी। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है जो कि है कि जोसेफाइन कौन थी? जोसेफाइन भैया कौन थी? इस क्वेश्चन की हम बात कर ले तो जोसेफाइन जो थी ये थी नेपोलियन की पत्नी थी, वाइफ थी उसकी, ठीक है। जोसेफाइन जो थी ये नेपोलियन की पत्नी थी। इसका डी ऑप्शन एकदम राइट है। अगला क्वेश्चन बयालीस नंबर है कि नेपोलियन का जन्म कहाँ हुआ था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया है। तो नेपोलियन का भैया जन्म कहाँ हुआ था? कोर्सिका में हुआ था। कहाँ हुआ था? कोर्सिका में। पहला ऑप्शन इसमें का भी एकदम राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका तैंतालीस नंबर है कि अल्सेक लारेन क्षेत्र ने जो है किसकी खाने थी? तो अल्सेन लारेन में भैया किसकी खाने थी? लोहे की थी, आयरन की खाने थी भैया, लगाइएगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है चौवालीस नंबर कि किस देश ने जो है श्रृंगाल नीति को अपनाया? तो भैया किस देश ने जो है श्रृंगार श्रृंगाल जो है नीति को अपनाया? इटली ने, फिर जर्मनी या फिर रूस ने, इंग्लैंड ने। तो भैया किसने अपनाया? इटली ने अपनाया है। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि फ्रैंकफर्ट की संधि जो है कब हुई थी? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा के दृष्टि से भी है। तो पैंतालीस नंबर की हम बात कर ले तो ये दस मई अठारह सौ इकहत्तर में हुई थी। कब हुई थी? दस मई अठारह सौ इकहत्तर। पहला ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका छियालीस नंबर है कि रक्त और लौह की नीति का प्रवर्तक कौन है? रक्त और लौह की नीति का प्रवर्तक भैया कौन है? बिस्मार्क है। कौन है? ऑटो वान बिस्मार्क है। बी ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ सैंतालीस नंबर कि कावूर प्रधानमंत्री था। कावूर जो थे ये कहाँ के प्रधानमंत्री भैया थे? बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी। ये जो है सार्डिनिया के थे। कहाँ के थे? सार्डिनिया के थे। इसका डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन आपका अड़तालीस नंबर है कि लाल कुर्ती दल का प्रमुख, इसका जो मेन लीडर कौन था इस टीम का, यानी रेड शर्ट टीम का जो है हेड कौन था, इसका मुखिया कौन था, बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का, तो इसका जो मुखिया था अब्दुल गफ्फार खान था। कौन था इसका मुखिया? अब्दुल गफ्फार खान था। इसका कोई भी ऑप्शन सही नहीं, इनमें से कोई नहीं ऑप्शन दिया हुआ है। लेकिन इसका जो लाल कुर्ती दल का जो प्रमुख नेता था भैया, इसका जो प्रमुख मुखिया था वो था अब्दुल गफ्फार खान था, ठीक है। इसका डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है उनचास नंबर कि यंग इटली की स्थापना की थी, तो यंग इटली की स्थापना किसने की थी, या फिर तो इस क्वेश्चन की हम बात कर ले उनचास नंबर, तो इसकी स्थापना कितने की थी? मैजनी ने की थी। किसने की थी? मैजनी ने। पहला ऑप्शन इसमें का भी एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका पचास नंबर है जो कि दिया हुआ है आपका कार्बोनारी नामक जो है क्रांतिकारी संस्था, एक संस्था का गठन जो है हुआ था, कहाँ हुआ था, किस देश में हुआ था? तो कार्बोनारी नामक जो है क्रांतिकारी संस्था का गठन जो है किस देश में हुआ था? तो इसका जो गठन हुआ था इटली में हुआ था। कहाँ हुआ था? इटली में हुआ था। पहला ऑप्शन इसमें का भी एकदम राइट रहेगा। राइन संघ में कितने राज्य सम्मिलित थे? तो भैया राइन संघ में जो है वर्तमान में कितने राज्य सम्मिलित भैया? उनतालीस हैं। सी ऑप्शन एकदम सही इसमें का। जोलवरिन संघ का स्वरूप है, तो जोलवरिन संघ का स्वरूप क्या है भैया? इकोनॉमी है, आर्थिक है। डी ऑप्शन इसमें का एकदम सही। अगला क्वेश्चन आपका तिरपन नंबर है कि बिस्मार्क को जो है परसा का चांसलर कब नियुक्त किया गया? तो बिस्मार्क जो है, बिस्मार्क जो थे इसको जो है परसा का चांसलर कब नियुक्त किया गया था? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा के दृष्टि से। भैया कब किया गया था? इनको किया गया था अठारह सौ बासठ में। कब किया गया था? अठारह सौ बासठ ईस्वी में। इसका लगाइएगा जो है सी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ है जो कि है चौवन नंबर कि परसा तथा ऑस्ट्री यानी ऑस्ट्रेलिया ने जो है डेनमार्क पर आक्रमण कब किया था? तो परसा और ऑस्ट्रेलिया ने जो है डेनमार्क पर आक्रमण कब किया था, किस सन में किया था? तो ये जो आक्रमण किया था ये किया था सोलह जनवरी अठारह सौ चौंसठ में। कब किया था? सोलह जनवरी अठारह सौ चौंसठ में। इसका लगाइएगा डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन पचपन नंबर है कि ऑस्ट्रो पर्सियन युद्ध जो है कब हुआ था? तो ऑस्ट्रो पर्सियन युद्ध जो है ये कब हुआ था? तो ये युद्ध हुआ था अठारह सौ छियासठ में। कब हुआ था? अठारह सौ छियासठ में। सी ऑप्शन इसमें का भी एकदम राइट है ऑप्शन। अगला क्वेश्चन छप्पन नंबर है कि परसा ने जो है फ्रांस को किस युद्ध में जो है पूर्णतः पराजित कर दिया था? तो किस युद्ध में किया था? तो किया था किसमें भैया किया था? तो सेडान में किया था, ठीक है। इसका बी ऑप्शन एकदम सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है, जो कि सत्तावन नंबर है कि जर्मनी और फ्रांस के मध्य जो है किस स्थान पर संधि हुई थी? तो जर्मनी और फ्रांस के मध्य जो है किस स्थान पर संधि हुई थी? तो कहाँ हुई थी? तो फ्रैंकफर्ट की संधि हुई थी भैया, ठीक है। कौन सी संधि हुई थी? फ्रैंकफर्ट की संधि हुई थी। बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन अट्ठावन नंबर है कि शांति संधि के आधार के लिए जो है किसे जो है चौदह सूत्री योजना किसने जो है पेश की थी? तो भैया किसने पेश की थी? तो वुडरो विल्सन ने पेश की थी। किसने की थी? वुडरो विल्सन ने। डी ऑप्शन एकदम सही इसमें का। अगला क्वेश्चन आपका उनसठ नंबर है, जो कि दिया हो कि वर्साय की संधि कब हुई थी? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा की दृष्टि से। तो वर्साय की संधि भैया कब हुई थी? 28 जून 1919 में हुई थी। कब हुई थी? 28 जून 1919 में हुई थी। डी ऑप्शन इसमें कब एकदम राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया कि प्रथम विश्व युद्ध के क्या कारण थे? तो प्रथम विश्व युद्ध के बहुत सारे कारण थे, जैसे कि गुटों का निर्माण, जो है सशस्त्रीकरण, सैन्यवाद और उग्र राष्ट्रवादी सभी थे, इसलिए डी ऑप्शन एकदम सही इसमें का। अगला क्वेश्चन इकसठ नंबर है कि आर्क ड्यूक ऑफ आपका आपका फर्डिनेंड किस देश का जो है युवराज था? भैया किस देश का युवराज था ये? ये था ऑस्ट्रेलिया का, ठीक है। बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया बासठ नंबर कि जर्मनी ने जो है प्रथम विश्व युद्ध में जो है कब आत्मसमर्पण किया? तो जर्मनी ने जो है प्रथम विश्व युद्ध में जो है कब आत्मसमर्पण किया था? तो भैया कब किया था? तो बासठ नंबर की बात करें तो भैया ये जो है ग्यारह नवंबर अठारह सौ यानी उन्नीस सौ अठारह में किया था। कब किया था? ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ अठारह में। इसका बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। अगला क्वेश्चन तिरसठ नंबर है कि मित्र राष्ट्रों ने जो है ऑस्ट्रेलिया के साथ कौन सी संधि की थी? तो मित्र राष्ट्रों ने जो है ऑस्ट्रेलिया के साथ कौन सी संधि की थी? तो वर्साय की संधि की थी। कौन सी संधि की थी? वर्साय की। पहला ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का। अगला क्वेश्चन दिया कि वर्साय स्थित है। देखिए आपका कभी क्वेश्चन जो है उसी का आंसर उसी के नीचे दिया रहता है, जैसे कि वर्साय संधि इसमें अभी नहीं पता है तो उसके नीचे वाला क्वेश्चन भी उसी की बात देखना आपको। यदि वर्साय संधि दिया हुआ है ऑप्शन ऊपर है तो वही आपको कोड कर देना, एकदम सही हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो वर्साय संधि भैया ये स्थित है किस देश में से स्थित है या फिर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है जर्मनी में, ठीक है। पहला ऑप्शन एकदम सही इसमें का। अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ पैंसठ नंबर की पेरिस शांति सम्मेलन का जो है उद्घाटन किस देश में जो है किस देश के राष्ट्रपति द्वारा किया गया? तो पेरिस शांति सम्मेलन का उद्घाटन जो है किस देश के राष्ट्रपति द्वारा किया गया? तो मेरे हिसाब से जो है ये अमेरिका के राष्ट्रपति द्वारा किया गया था, वुडरो विल्सन के द्वारा। इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं दिया हुआ है। वुडरो विल्सन अमेरिका के द्वारा हुआ था। वैसे यदि किसी को सही आंसर पता है तो कमेंट कर सकता है।
नहीं तो हो सकता है यूनिवर्सिटी जो है एक दो प्रश्नों की त्रुटियाँ भी कर देती जिससे विद्यार्थी जो है पूरे में से पूरे अंक न प्राप्त कर सके। इसलिए मेरे हिसाब से जो है अमेरिका ही होना चाहिए, क्योंकि पेरिस शांति सम्मेलन का जो उद्घाटन है किस देश के राष्ट्रपति द्वारा हुआ था, तो अमेरिका के राष्ट्रपति द्वारा वुडरो विल्सन के द्वारा हुआ था, ठीक है। अगले प्रश्न में बढ़ेंगे जो कि दिया हुआ है छाछठ नंबर कि प्रथम विश्व युद्ध जो है हुआ था, तो प्रथम विश्व युद्ध भैया कब हुआ था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी। तो प्रथम विश्व हुआ था, विश्व युद्ध हुआ था 1914 से 1900 जो है 18 तक हुआ था, 1914 से 1918 तक, पहला ऑप्शन एकदम सही इसमें का। अगला क्वेश्चन आपका सड़सठ नंबर है कि 1917 ईस्वी की जो है रूसी क्रांति के समय जो है रूस का शासक कौन था? तो भैया 1917 ईस्वी की, की जो है रूसी क्रांति के समय रूस का शासक कौन था? निकोलस द्वितीय था। कौन था? निकोलस द्वितीय था, जॉर्ज निकोलस द्वितीय था, इसका लगाइएगा सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन अड़सठ नंबर है, अड़सठ नंबर कि रूस की क्रांति के समय जो है रूस के किस वंश का शासक था? तो भैया किस वंश का शासक था बताने का प्रयास करेंगे सभी विद्यार्थी। तो अड़सठ नंबर की बात कर लें तो रोमोनो वंश का था। कौन था? रोमोनो वंश का था। बी ऑप्शन एकदम राइट इसमें का भी। यूनेस्को का मुख्यालय भैया कहाँ स्थित है? सभी को पता भी होगा, बहुत ही इजी प्रश्न आया है। यूनेस्को का मुख्यालय भैया कहाँ स्थित है? पेरिस में है। तो पेरिस भैया कहाँ है? ये फ्रांस में पड़ता है, ठीक है। पेरिस कहाँ है भैया? फ्रांस में है। अगला क्वेश्चन भी आपका सत्तर नंबर दिया हुआ कि अटलांटिक चार्टर की जो है घोषणा कब की गई थी? तो इसकी जो घोषणा हुई थी चौदह अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस में हुई थी, चौदह अगस्त को, ठीक है, उन्नीस सौ इकतालीस। सी ऑप्शन एकदम सही इसमें का। अगला क्वेश्चन आपका इकहत्तर नंबर है कि वीटो शक्ति का जो है वर्णन किस अनुच्छेद में किया गया है? तो इसका जो वर्णन है एक सौ जो है अनुच्छेद एक सौ ग्यारह में किया गया है। लेकिन वीटो शक्ति का वर्णन जो मिलता है आपको वो आर्टिकल जो है किसमें मिलता है? वो मिलता है आर्टिकल सत्ताईस में आपको मिलता है। पहला ऑप्शन लगाइएगा, एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ जो कि बहत्तर नंबर की श्रम संगठन पुस्तक का लेखक कौन है? तो श्रम संगठन पुस्तक का लेखक भैया कौन है? तो इसका लेखक कौन है? इस क्वेश्चन की हम बात करें तो लुई जो है ब्लांक है। कौन इसका है लेखक श्रम संगठन का? लुई ब्लांक है। डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा इसमें का, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका हो गया एक बहत्तर नंबर। फिर तिहत्तर नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ है कि मानव अधिकारों की जो है सार्वभौमिक घोषणा को जो है संयुक्त राष्ट्र संघ ने किस तिथि को जो है ग्रहण किया था? तो भैया किस तिथि को जो है ग्रहण किया था? तो 10 दिसंबर 1948 में किया था। कब किया था? 10 दिसंबर 1948 में। इसका डी ऑप्शन एकदम सही रहेगा। अगला क्वेश्चन चौहत्तर नंबर दिया हुआ है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जो है कितने न्यायाधीश हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में भैया पंद्रह न्यायाधीश हैं। कितने हैं? पंद्रह हैं। डी ऑप्शन लगाइएगा, पंद्रह न्यायाधीश हैं।
अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ पचहत्तर नंबर लास्ट का क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का जो है प्रधान कार्यालय स्थित है, कहाँ है? न्यूयॉर्क में स्थित है। न्यूयॉर्क भैया कहाँ? अमेरिका। न्यूयॉर्क अमेरिका में स्थित है। बी ऑप्शन एकदम राइट रहेगा। पूरा मैंने पेपर सॉल्व करा दिया, सभी रिपीटेड क्वेश्चन है। अपना जब भी पेपर जाए ओ एम आर बेस पर देने तो केयरफुली ही अपना ओ एम आर सीट भरे। सबसे पहले आपको बुकलेट मिलता है, जितने प्रश्नों को उत्तर आपको तैयार है, यदि याद है बुकलेट उठाना है, उसमें उन सभी प्रश्नों को उत्तर जो है आपको एक पेन के माध्यम से जो भी प्रश्नों को उत्तर जो सही है उसमें आपको बिंदी रख देना है पहले पूरे बुकलेट में। बात को वही प्रश्न उठा उठाकर अपने बुकलेट में आपको भर लेना है। बहुत ही सही यानी ओ एम आर सीट पर आपको सही सही गोला भरना है, कोई भी गलतियाँ नहीं करनी है और सही सही अपना गोला ही भरना है, जिससे जो है एग्जामिनर यानी चेक करने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो और जिससे आपको पूरे में से पूरे अंक मिलने के चांसेस रहते हैं। और जितने भी मैं क्लासें करा रहा हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण है, सारे रिपीटेड क्वेश्चन हैं, इनको जरूर तैयार करके ही अपना एग्जाम देने जाएँ। मिलता हूँ वीडियो के लिए, तब तक सभी को thank you watching this video.